देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या है, कह रहे हैं ये कि तुम्हारे पास ए बी सी एक ट्रायंगल है, ठीक है, बी सी का मिड पॉइंट डी है, ए सी का मिड पॉइंट ई है और ए बी का मिड पॉइंट एफ है, ठीक है। तो तुम्हें शो करना है that B D E F is a parallelogram. उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ये शो कर दो अगर हम कि बी डी एफ ई की पैरेलल है और बी एफ डी ई की पैरेलल है, तो ये तुम्हारा पैरेललोग्राम हो जाएगा। तो देखो बच्चों हम कैसे कर सकते हैं, in triangle A B C हमें पता है कि F and E are the mid points, ठीक है, ये तुम्हें पता है कि एफ और ई क्या है, मिड पॉइंट है। तो हम मिड पॉइंट थ्योरम लगा के ये प्रूफ कर दें कि F E is parallel to B C. क्या होगा मिड पॉइंट थ्योरम से कि एफ ई पैरेलल हो जाएगा ए बी के थ्रू मिड पॉइंट थ्योरम, ये तुमने प्रूफ कर दिया, ठीक। अब देखो एफ ई पैरेलल है बी सी के, तो मैं कह सकती हूँ that F E is parallel to B D, क्योंकि वो बी डी बी सी का पार्ट है ना, तो ये हो जाएगा, ठीक। अब देखो in again in triangle A B C, A B C में इधर की तरफ से देखो E and D are the mid points. E और डी क्या है बच्चों, मिड पॉइंट है। ई बी और डी बी ये दोनों मिड पॉइंट्स हैं, ठीक। तो लिख दो they are mid points of A C and B C. तो बताओ फिर मिड पॉइंट थ्योरम लगा तो मैं कह सकती हूँ that E D is parallel to A B, कह सकते हैं ई डी इसके पैरेलल हो जाएगा क्योंकि दोनों मिड पॉइंट है। फिर हम क्या कह सकते हैं that E D is parallel to F B, क्योंकि एफ बी ए बी का पार्ट है, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ से इसको तुम फर्स्ट मान लो, ठीक है, और इसको तुम सेकंड मान लो, ठीक है। तो फर्स्ट एंड सेकंड से हम क्या कह सकते हैं कि ये इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, hence A B D E F is a parallelogram. ये क्या हो गया बच्चों, एक पैरेललोग्राम हो गया, ये हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया, ठीक है, क्लियर है। तुम लिख दो फिर सिमिलरली, देखो इसी तरीके से हम क्या प्रूफ कर सकते हैं that C D F E भी एक पैरेललोग्राम है, सी डी एफ ई और डी ई ए एफ, इसको भी प्रूव कर सकते हैं that A F D E is also a parallelogram. हमने सबको एक इसी तरीके से, अब ज़रूरत नहीं कि बार बार इसको भी पैरेललोग्राम प्रूफ करके दिखाओ, इसको भी, उसी तरीके से हम सबको पैरेललोग्राम प्रूफ कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। ये तो तुम्हारा यहाँ पे फर्स्ट पार्ट बच्चों कंप्लीट हो गया। अभी हम सेकंड की तरफ आए हैं, ठीक है, क्लियर। चलो अब क्या कर सकते हैं हम बच्चों आगे, ये क्वेश्चन दिखने में थोड़ा डिफिकल्ट है लेकिन बहुत आसान क्वेश्चन है, जब करोगे ना तो पता चलेगा कि काफ़ी ईजी है। ठीक, तो देखो हमने सबको जो है पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया। अब देखो यहाँ पे बच्चों in parallelogram B D E F, B D E F, F D is the diagonal, है ना, F D is the diagonal. तो मैं क्या कह सकती हूँ बच्चों कि डायगोनल क्या करता है, पैरेललोग्राम को टू इक्वल एरियाज में कट करता है। तो हम कह सकते हैं that area of B D F is equal to area of F D E F, D E F, ये इसके एरिया के इक्वल होगा। इसको तुम फर्स्ट मान लो, अच्छा फर्स्ट वहाँ पे हो गया था, इसको तुम मान लो थ्री। ठीक है, चलो अब बच्चों इसी तरीके से ये जो पैरेललोग्राम है सी डी एफ ई, ये भी एक पैरेललोग्राम है, है ना। तो मैं कह सकती हूँ इन सी डी एफ ई, यहाँ पे बच्चों क्या डायगोनल है, यहाँ पे तुम डायगोनल मानो D E is the diagonal. तो यहाँ से हम क्या कह सकते हैं that area of C D E is equal to area of D E F. ये एरिया इसके इक्वल होगा क्योंकि डी ई वो है डायगोनल है, तो इसने इस पैरेलल को टू इक्वल पार्ट्स में कट कर दिया। ठीक, इसको तुम फोर्थ मान लो। ठीक है बच्चों, अब देखो तुम ऊपर वाले पैरेललोग्राम में आ जाओ, in parallelogram A F D E, यहाँ पे बताओ क्या डायगोनल है, F E is the diagonal. तो हम क्या कह सकते हैं कि area of A F E is equal to area of D E F. ठीक है, इसको तुम फिफ्थ मान लो। ठीक है, तो बच्चों देखो हमने क्या देखा, ये एरिया इसके बराबर, ये एरिया इसके बराबर, ये एरिया इसके बराबर। इसका मतलब क्या हुआ, ये पूरा ट्रायंगल जो है वो चार इक्वल उसमें पार्ट में कट हुआ है, नहीं हुआ है, है ना। तो हम कह सकते हैं that area of B D F is equal to area of C D E, है ना, is equal to area of A F E is equal to area of D E F. कह सकते हैं, नहीं कह सकते, सारे एरियाज इक्वल हैं। तो देखो बच्चों अब मैं यहाँ से क्या लिख सकती हूँ, इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला जो एरिया है वो इस पूरे ट्राइंगल का वन फोर्थ हो जाएगा, है ना। तो हम यहाँ से कह सकते हैं hence area of triangle D E F is equal to one by four area of A B C. ठीक है, क्लियर है? दिखने में थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा था कैसे करोगे, पर कितना इजी है। ठीक है, क्लियर है? अब आ जाओ तुम इसके थर्ड पार्ट पर। इसको बल्कि हम अभी रख ही लेते हैं, है ना, इस वाले स्टेटमेंट की अभी आगे ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसको रख लेते हैं। ठीक, अब आ जाओ तुम अपने थर्ड पार्ट पे जो हमें सॉल्व करना है। ये कह रहे हैं area of B D B D E F जो है वो पूरे उसके आधे के इक्वल है। ठीक है, तो देखो बच्चों बी डी ई एफ जो है यहाँ पर, तो ये इस एरिया का ट्वाइस है। देखो बी डी ई एफ जो है वो twice of area of D E F है। कैसे? डी ई एफ ये इस parallelogram का आधा हिस्सा है, तो मैं कह सकती हूँ जो पूरा है तो वो इसका डबल हो जाएगा। आया समझ में? कैसे? दोबारा से इसे रिपीट करते हैं कि parallelogram को जो है डायगोनल आधे आधे हिस्सों में बांट बांटती है, तो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा ये इसका आधा होगा, तो पूरा parallelogram इसका ऑब्वियसली डबल हो जाएगा। इजी, क्लियर? चलो अब तुम देखो, तो मैं क्या करती हूँ, एरिया ऑफ डी ई एफ की जगह मैं ये पुट कर दूँ, चलो ठीक है, तो मैं इसे कर देती हूँ one by four area of A B C. ठीक है, मैंने क्या करा, डी ई एफ की जगह ये रख दिया, कुछ नहीं करा है। ठीक है, चलो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ये हो जाएगा one by two area A B C. ठीक है, सिंपल था ये वाला क्वेश्चन, आसानी से हुआ। चलो ठीक है, वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching Braino Solution.